Welcome to my channel clear Khortha में और झारखंड जीके में। तो आज हम कंटिन्यू करेंगे सीता जलप्रपात, जो कि हम झारखंड के जलप्रपात देख रहे थे। तो आज हम देखेंगे सीता जलप्रपात। इससे पहले हम दसम और जोन्हा जलप्रपात को देखे थे, अब सीता जलप्रपात को देखेंगे। तो आइए अब हम देखते हैं। रांची आए और सीता जलप्रपात ना जाए तो आपकी यात्रा अधूरी कही जाएगी। और रांची गए और सीता जलप्रपात ना जाए तो आपकी यात्रा अधूरी कही जाएगी। यहाँ आने पर शरीर की स्फूर्ति तो मिलती ही है, मन को एक अद्भुत शांति भी मिलती है। और वहाँ जाने से एक मन के अद्भुत शांति भी मिलती है। रांची से इसकी दूरी लगभग पैंतालीस किलोमीटर है और रांची से लगभग इसकी दूरी फोर्टी फाइव किलोमीटर है। 350 फीट की ऊंचाई से गिरता पानी एक जलप्रपात का रूप है। फिगर में आप लोग देख सकते हैं। 350 फीट की ऊंचाई से गिरता पानी एक जलप्रपात का रूप है, रूप धारण कर लेता है और 350 फीट ऊपर से पानी नीचे गिरती है। यहाँ 350 सीढ़ी उतरकर झरने तक पहुँचा जा सकता है और यहाँ 350 सीढ़ी नीचे उतरकर झरने तक पहुँचा जा सकता है। चारों ओर पहाड़ और जंगल से घिरे सीताफल की सुंदरता देखते ही बनती है और चारों ओर से पहाड़ और जंगल के बीच घिरे सीताफल की सुंदरता देखते ही बनता है। इसे रांची के प्रमुख पर्यटन स्थलों में शुमार किया जाता है और इस, इसे रांची के प्रमुख पर्यटन स्थल में से एक माना जाता है। फॉल के पास ही सीता माता का मंदिर है और फॉल के पास ही सीता माता की मंदिर है, जिसका निर्माण बिरला परिवार ने कराया था और जिसका निर्माण बिरला परिवार ने कराया था। मंदिर के अंदर माता के पदचिन्ह है। ऐसी मान्यता है कि वनवास के दौरान भगवान राम भाई लक्ष्मण और पत्नी सीता के साथ कुछ दिन यहाँ ठहरे थे और वनवास के समय भगवान राम और उसके भाई, उनके भाई और पत्नी सीता के साथ कुछ दिन यहाँ रुके थे। इसी झरने के पास से सीता माता खाना बनाती थी और इसी झरने के पास से सीता माता खाना बनाती थी। इस कारण यह फॉल अब सीता माता के नाम से जाना जाता है। यहाँ आवागमन के साधन सरल है। यहाँ बस, कार और टेकर सहित अपने निजी गाड़ियों से भी पहुँचा जा सकता है और यहाँ बस से या फिर कार से या फिर टेकर से जा सकते हैं। यहाँ भी, यह भी रांची पुरुलिया मार्ग पर स्थित है और यह भी रांची पुरुलिया मार्ग पर स्थित है। देख सकते हैं आप लोग। और यहाँ से जोन्हा जलप्रपात भी पास में है और सीता जलप्रपात से जोन्हा जलप्रपात सामने ही है। अब हिरनी जलप्रपात देखेंगे। रांची से इसकी दूरी लगभग सत्तर किलोमीटर के आसपास है और रांची से इसकी दूरी लगभग सत्तर किलोमीटर के आसपास है हिरनी जलप्रपात। यहाँ नए साल के अवसर पर पर्यटकों की भीड़ लगी रहती है और यहाँ नए साल के अवसर में, जैसे अभी नया साल का अवसर है, वहाँ भी भीड़ होगा हिरनी जलप्रपात में। यहाँ 120 फीट की ऊंचाई से पानी गिरती है और यहाँ 120 फीट की ऊंचाई से पानी गिरता है, जो लोगों का अपनी ओर आकर्षित करता है, जो कि लोगों को पसंद आता है। यहाँ बस, कार और टेकर द्वारा आसानी से पहुँचा जा सकता है और यहाँ बस, कार और टेकर द्वारा आसानी से पहुँचा जा सकता है हिरनी जलप्रपात। यह फॉल रांची चक्रधरपुर मार्ग पर है और यह फॉल रांची चक्रधरपुर मार्ग पर स्थित है। घने जंगल में होने के कारण यहाँ के छट्टा मन को मोह लेती है और घने जंगल होने के कारण यहाँ का वो मतलब वहाँ का दृश्य मन मोह लेता है। स्वर्ण रेखा नदी से जल गिरता है तो लगता है कोई हिरनी छलांग लगा रही है और स्वर्ण रेखा नदी से जब पानी गिरती है तो लगता है कि जैसे मानो हिरनी छलांग लगा रही हो। लंबे लंबे विशाल वृक्षों की सुंदरता, चारों तरफ घने जंगल बार बार आने के लिए प्रेरित करते हैं और लंबे लंबे वृक्ष और चारों तरफ घने जंगल के कारण यहाँ बार बार जाने का मन करता है। तो ये था मेरा हिरनी जलप्रपात और सीता जलप्रपात। अब इसके आगे हम देखेंगे घघारी जलप्रपात, जो भी रांची ज़िले में स्थित है। अगर इसी तरह का वीडियो आप लोग चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे channel clear Khortha Jharkhand GK को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.